ये देखे हमारे कबाब बिल्कुल रेडी हैं ये कहीं से लग रहे हैं Shall Il dus जरूर ट्राइ कीजिएगा इस रेसिपी को अगर पसंद आए तो आप लोग जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए जो लोग सबसियां पसंद नहीं करते आप लोग उनको यह कबाब जरूर बनाकर लाएं और यह देखें कि जूसी कबाब बहतरी बहुत बहतरी जाएके के साथ अससलाम अलेकूम वैलकम टो माई चैनल हमारा होम कैसे हैं आप लोग सब उमीद करते हूं आप लोग सब ठीक और खुश होंगे आप सब की दुआं से अलहम्दोलेला हमें बिलकु ठीक हैं आज हम एक न्यू डिश के साथ फिर दुबारा हाजिर हैं आज की डिश है चपली कबाब जो हैं बिना गोश के ना बीफ के हैं ना चिकन के हैं ना मटन के हैं लेकिन बनते इतने मज़ेदार हैं आप और आपके मेहमान खा कर खुश हो जाएंगे भी छोटे चलका पिकार पानी में भिग दिया था कि यह काले ना हो जाते हैं इसलिए ठीक है हाफ केज़ी हैं और यह थी टेबिले स्पून बेसन है और यह तीन डबरोटी के स्लाइस हैं जो मैंने खुद ही ग्लेंडर करके इसका ब्रेड क्रम बना दिया है ठीक है टूटे अनियन की और बारिक चॉपまた प्राइब कहुंए जो देखना रॉरा मिर्च अपनीचarial से दो लिए उसको बारिक बारिक काट लिया है यह वन टेबिल स्पून क्रश्च चिली है और यह नमक अपनी जरुवत के हिसाब से तो चलें अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो है कोई भी आप पैन ले ले मैंने जो है बैंगर निस पर डाल दी है इसको अब हम थो यह देखें इसको हमें मिक्स करना है अच्छी तरीके से हम इसको रोस्ट करेंगे थोड़ा ताकि यह सॉफ्ट हो जाए अच्छी तरीके से यह देखें यह होना शुरू हो गए है यह देखें सॉफ्ट बस इसको मिक्स करके अब हम इसको कवर करके पकाएंगे थोड़ी दे चो मिक्स्चर निकाल लिया है अब हम इसके सारे अज़सा डालना शेरू करते हैं अच्श करश दंिया दालन है ये ये झीली प्राइब तो इसलिए अपनी ये अच्शा के भी चेरल कर देगां अब्लें अचरा बहुत ऊद्ने फाह utan था elas Meanwhile धेन ये अभी देए iOS अब हम ब्राइट क्रम दालेंगे अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आपको जरुवत मैसूस हो कि इसमें बाइंडिंग की और जरुवत है तो आप बेशन या फिर ब्रेट क्रम और डाल सकते हैं या पिर अंडा भी डाल सकते हैं अभी हम देखेंगे हमें और बाइंडिंग की जरुवत है तो हम इसमें अंडा डालेंगे और अगर नहीं होगी तो हम नहीं डालेंगे मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है लेकिन मुझे लगता है कि इसमें थोड़ा सा हाफ अंडा डालने की जरुवत है तो मैं हाफ अंडा डाल रही हूं देखेंगे इसको मिक्स कर लेंगे अब हम अच्छे से ताके यह जूसी और टेस्ट में और ज्यादा अच्छे बनेंगे देखें हमारा मिक्स्चर जो है रेडी है अब हम हाथों को ग्रीस करेंगे थोड़ा सा ओल से उसके बाद अब हम अपने कबाब रेडी करेंगे यह देखें, इस तरह से, देखें, मैंगन के हमारे चपली कबाब रेडी है, अब हम इसको फ्राइब देखें, फिर हम अपने चपली कबाब फ्राइब करेंगे, और सेकेंड यह, जो हमारा अंडे का मिक्चर बचा था, आप चाहें, तो इस तरह इसमें कोडिंग करके भी फ्राइब कर सकते हैं, जैसा आपके घरवालों को पसंद हो, आपके बच्चों को, आप इसी तरह फ्राइब करके उनको खिलाएं, यह देखें, एक साइड जब हमारी ब्राउन हो जाए, तो हम फिर दुसी साइड पलट देंगे, इसी तरह इनकी भी, एक साइड हो जाए, फिर हम दुसी साइड पलटेंगे, यह देखें, इनको जो है गोल्डन ब्राउन करना है, कितने अच्छे लग रहे हैं यह हमारे कबाब, चपली कबाब, कोई बता भी नहीं सकता है कि यह आपने बैंगन के बनाए हैं, सबजी के बने हैं, खसाइज के बनाए हैं,ने सब्सक्राइब जार रहे हैं, सबने रहे हैं,। ज